हीट स्ट्रोक से मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है, लिहाजा वाराणसी के हॉस्पिटलों को अलर्ट पर रखा गया है। स्वास्थ्य महकमा इसके लिए अलर्ट है और सभी हॉस्पिटलों में 10 बेड रिजर्व किए गए हैं, जिस पर बात करने के लिए हमारे साथ दीनदयाल हॉस्पिटल के मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आर के सिंह जी हैं। डॉक्टर साहब, किस तरह के अलर्ट आप लोग हैं, किस तरह के मरीज आ रहे हैं इसमें?
इस समय अधिकांशतः मरीज आ रहे हैं टट्टी उल्टी एंड हाई फीवर। तो हाई फीवर के मरीज आ रहे हैं करीब डेली, उम्मीद करते हैं कि 20-25 आ रहे हैं। उसमें से कुछ लोग तो वहीं ट्रीटमेंट करके चले जाते हैं, ठीक दो घंटा रहने के बाद, और कुछ को एडमिट करना पड़ता है। हमारे यहाँ एडमिशन के लिए हम लोग बारह बेड एकदम टोटली रिजर्व रखे हुए हैं। ठीक, इसके बाद हीट स्ट्रोक के लिए हमारे यहाँ आइस पैक की व्यवस्था है। ठीक, अच्छा सा खाना पीना, डिहाइड्रेशन है तो ओरल पैकेट भी हम लोग दे देते हैं कि जितना हो सके उतना पानी पीजिए, ये लीजिए।
अभी क्या हालात हैं आपके? वार्ड पूरी तरह से फुल हैं हीट स्ट्रोक के मरीजों के लिए?
हाँ, वार्ड नीचे का वार्ड फुल है, ऊपर का वार्ड अभी खाली है। वहाँ से जब सेटल हो जाता है मरीज तो हम लोग ऊपर शिफ्ट कर देते हैं ताकि अगला को एडमिशन करने में सुविधा हो।
अच्छा, जो जो खबरें आ रही हैं डॉक्टर साहब के 7 लोग की मौत हो गई है हीट स्ट्रोक से, क्या वजह क्या रही होगी मौत के पीछे की?
खबरें आ रहे हैं सात का, नहीं हमारे यहाँ तक कल चार हुआ था, तो उसमें से कुछ मरीज ऐसे थे जो कि डेड बॉडी आए थे, मरे हुए आए थे, और एक दो को हुआ था अंदर। तो वो लोग तो यूजुअली हीट स्ट्रोक कहिए चाहे टट्टी उल्टी कहिए, लेकिन एग्जैक्ट कारण हीट स्ट्रोक तो हम नहीं कर सकते, हाई फीवर था।
तो क्या हीट स्ट्रोक के मरीज जो आ रहे हैं, क्या वजह, क्यों क्यों मर जा रहे हैं लोग? क्या हार्ट अटैक हो रहा है उन्हें, शुगर के मरीज है क्या अभी जो बता?
हाँ, हीट स्ट्रोक में सबसे पहला होता है कि नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है, ब्रेन फेलियर होता है, तो उससे भी मरते हैं लोग। दूसरा कि अगर किसी को पहले से डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, तो उसको एग्रीवेट कर देता है, उससे मरते हैं। और तीसरा है कि अगर खाली पेटे निकल गए, पानी सफिशिएंट नहीं पिए, तो दिक्कत हो जाती है। और यहाँ आने के बाद पानी तो हम लोग मेंटेन कर लेते हैं, हट वगैरह का भी जहाँ तक हो सके, लेकिन अब एक बार जब ब्रेन में गर्मी लग जाती है तो थोड़ा सुधार करना मुश्किल हो जाता है। जा
अच्छा, इसके लिए कोई उम्र भी लिमिट है कि अधिक उम्र के लोगों को ये हो रहा है, हीट स्ट्रोक से मौत हो रही है?
हाँ, हीट स्ट्रोक के यूजुअली लोग 55-60 के ऊपर वाले आते हैं, और चाहे बच्चे होते हैं। बच्चे जो आ, वो, वो भी एकदम छोटे बच्चे नहीं, वो तो घर में रहते हैं। यूजुअली आठ दस साल के बच्चे जो खेलते कूदते रहते हैं, उनकी परेशानी होती।
क्या तैयारियां हैं आप लोग की? 7 लोग की मौत हो, हो चुकी है, अब तैयारियां क्या है? स्वास्थ्य महकमा अलर्ट पर है, किस तरह की तैयारियां हैं?
हमारे यहाँ तैयारियाँ पूरी तरह से सबको अलर्ट कर दिया गया है, सब स्टाफ पूरी तरह अलर्ट है। कोई भी आता है पहले हाई फीवर का केस, हम लोग पहले उसको अटेंड करते हैं, बाकी मरीज को वेट करने के लिए कोई दिक्कत नहीं होता है।
सलाह किस तरह से आप दे रहे हैं कि जो हीट स्ट्रोक से लोगों को बचा जा सके, उसके लिए किस तरह की सलाह है आपके द्वारा?
हाँ, सलाह सबसे अच्छी बात है कि बिना काम का आप घर से बाहर मत निकलिए, अननेसेसरी मत निकलिए। जो काम हो कि शाम को भी हो सकता है, चाहे मेरे बिना बाहर निकले भी हो सकता है, तो अब आप वहीं कीजिए। अगर निकलिए भी तो फुल हाथ का, फुल बाह का कपड़ा पहनिए। हाँ, जो खुला बाहर आता है आधा ना, वो तो खतरनाक होता है। दूसरी बात, खाली पेट आप कहीं मत निकलिए, भर पेट खाना खा के निकलिए। दस बजे तक हो सके तो आप लौट जाइए, और शाम को निकलना है तो छः बजे के बाद निकलिए, ठीक। और हो सके तो पानी तो लेके चलिए, ओ आर एस का पैकेट भी दो चार गो पैकेट में डाल लीजिए कि कहीं भी आपको लगे पानी लेकर एक गिलास डाल के पी लिए। दूसरी बात, अगर आपको लगे कि अब हमसे हिम्मत के बाहर है कि हम नहीं चल सकते हैं, चक्कर आने लगा, तो ज़बरदस्ती मत कीजिए, आप आप रुक जाइए वहीं पर, रुक कर आराम कर लीजिए, पानी वगैरह पी लीजिए, तब आगे बढ़िए आप।
जी, तो फिलहाल बेवजह बाहर निकलने की नहीं सलाह दी जा रही है। इसके साथ साथ जिस तरह से मौतें हुई हैं वाराणसी में, उसको लेकर स्वास्थ्य महकमा अलर्ट हो चुका है। लिहाजा सभी हॉस्पिटलों को अलर्ट पर रखा गया और 10-10 बेड सभी हॉस्पिटलों में रिजर्व किए गए हैं, क्योंकि जिस तरह से मरीज हीट स्ट्रोक के आ रहे हैं उनको किसी तरह की परेशानी ना हो पाए। कैमरा विशेष के साथ नवीन पांडे, ABP Ganga, वाराणसी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।